नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin kumar. दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को समन पर समन भेज रही ED को कोर्ट ने बहुत बड़ा वाला झटका दे दिया है, या कहिए अरविंद केजरीवाल ने ED को बुरी तरह से फंसा दिया है। आप सोच रहे होंगे ED को फंसा दिया। आपको पता ही होगा कि दिल्ली आबकारी नीति के मामले में, जिसे भाजपा शराब घोटाला कहती है, आठ बार पेश होने का समन भेज चुकी है केजरीवाल को, लेकिन केजरीवाल एक बार भी ED के सामने पेश नहीं हुए। ED का आरोप है कि केजरीवाल दिल्ली शराब घोटाला मामले में लगातार आठ बार ED के समन की अनदेखी कर चुके हैं और यह ठीक नहीं है। इसी को लेकर एजेंसी ने दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में दो याचिकाएं दायर कर डाली थी कि मिलॉर्ड, मुख्यमंत्री जी को कहिए वो हमारे समन की कद्र करें, हमारे सामने हाजिर हों। कोर्ट ने केजरीवाल को खुद पेश होने के लिए समन जारी किया था और वो पहले ही समन पर कोर्ट में पेश भी हो गए। अदालत में केजरीवाल के वकील ने दलील दी कि सीएम के खिलाफ जो भी धाराएं हैं वो सारी जमानती हैं, वहीं वो एक संवैधानिक पद पर बैठे हुए हैं और एक राष्ट्रीय पार्टी के प्रमुख भी हैं। ऐसे में उनके पास बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं, लेकिन अदालत के आदेश का पालन करते हुए वो कोर्ट में पेश हुए। इसके बाद अदालत ने उनकी अर्जी मंजूर करते हुए दोनों ही मामलों में पंद्रह हजार के निजी मुचलके पर जमानत दे दी। इसका मतलब यह हुआ कि उन्हें नियमित पेशी के लिए कोर्ट नहीं जाना पड़ेगा, लेकिन यह मामला कोर्ट में चलेगा और केजरीवाल की तरफ से उनके वकील अपना पक्ष रखेंगे। मतलब ED को भी अब केजरीवाल पर सीधा हाथ डालने के लिए कोर्ट का मुंह देखना पड़ेगा। तो क्या ED अब केजरीवाल को आगे समन नहीं भेजेगी, गिरफ्तार नहीं करेगी? और अगर भेजेगी तो क्या केजरीवाल का पेश होना जरूरी है? ऐसे में अरविंद केजरीवाल की आगे की राह क्या होगी, कानूनी रास्ता क्या होगा, इसको जरा देखिए। आपके मन में पहला सवाल यही होगा कि क्या केजरीवाल बच गए हैं? तो इसका जवाब यह है कि अदालत ने मुख्यमंत्री केजरीवाल को सिर्फ नियमित पेशी से छूट दी है, यानी यह मामला अभी भी कोर्ट में विचाराधीन है, चलता रहेगा। लेकिन शराब घोटाला मामले में वो अभी भी आरोपी हैं, उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। ED के समन की अनदेखी को लेकर अगली सुनवाई एक अप्रैल को होनी है, मतलब लोकसभा चुनाव के बिल्कुल उरूज पर। उस सुनवाई में सीआरपीसी की धारा दो सौ सात यानी आरोपी को पुलिस रिपोर्ट और दूसरे दस्तावेजों की कॉपी दिए जाने के नियम के तहत केजरीवाल की अर्जी पर सुनवाई होगी। आपको पता ही होगा कि दिल्ली शराब घोटाला मामले में पूछताछ के लिए ED अब तक आठ बार केजरीवाल को समन भेज चुकी है। हर बार उन्होंने ED के समन को गैर संवैधानिक बताया और एक बार भी पेश नहीं हुए। ED ने इसके खिलाफ अदालत में दो बार याचिकाएं दायर की। खास बात यह है कि अदालत में याचिका लगाने के बाद भी ED ने केजरीवाल को समन भेजे, रुका नहीं। उसने अदालत के फैसले या निर्देश का कोई इंतजार नहीं किया। लेकिन अभी जो अदालत में केजरीवाल को राहत मिली है उसमें भी ED को समन न भेजने जैसा कोई निर्देश नहीं दिया गया। यानी हो सकता है कि एजेंसी केजरीवाल को नौवां और दसवां समन भी भेजे। इससे आगे का सवाल यह है कि क्या ED के अगले समन के बाद अरविंद केजरीवाल पेश होंगे, उनके सामने कोई मजबूरी है? तो इसका जवाब केजरीवाल के अभी तक के रुख से तो यही लगता है कि इसकी उम्मीद न के बराबर है। वो तब तक ED के सामने हाजिर नहीं होंगे जब तक कि अदालत उन्हें इसके लिए मजबूर न कर दे। आपने देखा भी होगा कि जब ED ने अदालत में याचिका दायर करने के बाद भी समन जारी किया था तो केजरीवाल की तरफ से कहा गया कि यह मामला कोर्ट में है, इसलिए वो ED के सामने अब पेश नहीं होंगे। ऐसे में अगर ED कोर्ट का फैसला आने से पहले नवा समन जारी भी करती है तो केजरीवाल शायद ही पेश हो। अब सबसे जरूरी सवाल, क्या जमानत मिल जाने के बाद भी केजरीवाल को ED गिरफ्तार कर सकती है? तो इसे लेकर aamaadmiparty भी पक्के से कुछ कहने की स्थिति में नहीं है, या आप कह सकते हैं कि उसकी धड़कनें बढ़ी हुई हैं, क्योंकि ED ने केजरीवाल की गिरफ्तारी को लेकर आज तक कोई बात नहीं की है। हालांकि aamaadmiparty के नेता बार-बार कहते रहे कि ED उन्हें गिरफ्तार करने वाली है। दिल्ली सरकार की मंत्री आतिशी ने तो 24 फरवरी को यहां तक कह दिया था कि ED 3 से 4 दिन के भीतर किसी भी समय अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार करने वाली है, हमको पता है। इसके 2 दिन पहले aamaadmiparty ने आरोप लगाए थे कि उसके नेताओं के पास संदेश आए हैं कि अगर इंडिया गठबंधन की तरफ बढ़े तो गंभीर नतीजे भुगतने होंगे। आपको बता दें कि खुद केजरीवाल भी कह चुके हैं कि ED केंद्र सरकार के इशारे पर काम कर रही है और वो जो कर रही है वो असंवैधानिक है, इसलिए पेश होने का सवाल ही नहीं। राउज एवेन्यू कोर्ट में जमानत याचिका पर सुनवाई के दौरान भी केजरीवाल के वकील ने यही पूछा था कि ED बताए वो केजरीवाल को आरोपी मानकर समन भेज रही है या गवाह मानकर। ED ने इसका कोई जवाब नहीं दिया। तो कहने का मतलब यह है कि फिलहाल तो अरविंद केजरीवाल और ED के बीच जो रस्साकशी चल रही थी उसमें केजरीवाल को थोड़ी बढ़त मिल गई है, या आप कह सकते हैं कि ED की होशियारियों को अदालत ने थोड़ा सा लगाम दिया है। हालांकि दोनों बातें एक ही हैं।
लेकिन यह राहत कितने दिनों की है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन एक बात तो तय मानी जा रही है कि लोकसभा चुनाव तक अरविंद केजरीवाल ईडी के दबाव से लगभग मुक्त हो गए हैं। वो आराम से अपना चुनाव प्रचार कर सकते हैं। ईडी के एक समन पर भी उन्होंने यही जवाब दिया था कि एक राष्ट्रीय पार्टी का अध्यक्ष होने की वजह से उन्हें बहुत सारे राजनीतिक काम करने होते हैं और लोकसभा चुनाव सिर पर है, तो फिलहाल ईडी के पास आने और उसके सवालों का जवाब देने का समय नहीं है मेरे पास। लेकिन गजब ये हुआ है कि इधर अरविंद केजरीवाल को शराब नीति घोटाले में राहत मिली और दूसरी तरफ उसी दिल्ली शराब नीति घोटाले में तेलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर की बेटी के कविता को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया। इसके एक दिन पहले ही ईडी और इनकम टैक्स ने हैदराबाद में उनके घर की तलाशी ली थी। आपको बता दें कि ईडी ने कविता को अपना बयान दर्ज कराने के लिए पेश होने का नोटिस भेजा था। कविता ने इस नोटिस के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील की थी और पेश होने से इनकार कर दिया था, लेकिन इसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। ईडी ने चार्जशीट में आरोप लगाया है कि कविता एक साउथ कार्टेल का हिस्सा थी, गिरोह का हिस्सा थी, जिसने दिल्ली उत्पाद शुल्क नीति के तहत अनुचित लाभ के बदले में aamaadmiparty के नेताओं को 100 करोड़ रुपए का भुगतान किया था। कविता ने ईडी के नोटिस को मोदी का नोटिस बताया है और आरोप लगाया है कि उन्हें अवैध तरीके से गिरफ्तार किया गया है। आपको बता दें कि दिल्ली शराब नीति केस में aamaadmiparty के तीन बड़े नेता पहले से जेल में हैं, मनीष सिसोदिया, संजय सिंह और विजय नायर। सत्येंद्र जैन एक अलग मामले में जेल में बंद हैं, लेकिन शराब घोटाले में के कविता की गिरफ्तारी इस मामले में पहली बड़ी गिरफ्तारी है जो aamaadmiparty के बाहर है। कयास लगाए जा रहे हैं कि उनकी गिरफ्तारी अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी की भूमिका हो सकती है, लेकिन इसकी तारीख फिलहाल तो टल गई लगती है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कीजिए। आप जानते ही हैं कि हम इस समय केवल यूट्यूब पर अपने वीडियो डाल पा रहे हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कहिए सब्सक्राइब करने के लिए, हमारे यूट्यूब पेज तक पहुंचने के लिए। ट्विटर हैंडल Article19_India और मेरा ट्विटर handle Naveen journalist N A V I N। नमस्कार।